Hello dear students, once again welcome back to our channel GYANLab. So बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन आ रहा था कि मैम हमको mhtcet के सिलेबस से रिगार्डिंग कंफ्यूजन है कि एग्जैक्टली इलेवेंथ के कौन से चैप्टर्स आने वाले हैं PCMB में और ट्वेल्थ के कौन से चैप्टर्स आने वाले हैं, कौन से स्टैंडर्ड के चैप्टर्स को कितने मार्क्स का वेटेज दिया गया है। तो बहुत सारे बच्चों के इस कंफ्यूजन को क्लियर करने के लिए मैंने पहले भी सिलेबस से रिगार्डिंग एक वीडियो अपलोड की थी और सेम वीडियो मैं आज फिर से बनाकर अपलोड कर रही हूँ, क्योंकि आप लोगों की तो आदत है, आपको मेहनत करनी नहीं है, आपको वीडियो सर्च करके देखना ही नहीं है, आपको बार बार सेम टॉपिक नया नया चाहिए होता है। तो चलो आज भी फिर से मैं एक बार शॉर्ट में आपको बता देती हूँ कि आपको बेसिकली कौन सा सिलेबस आने वाला है mhtcet 2023 में। सबसे पहली बात तो ना आपको नीट की बुक्स रेफर करनी है, ना आपको जेई की बुक्स रेफर करनी है, आपको कोई भी बुक रेफर नहीं करनी है सीईटी के लिए। सिर्फ और सिर्फ आपके जो महाराष्ट्र बोर्ड की टेक्स्ट बुक होती है वही बुक रेफर करनी है फॉर your CET exam. अब इसमें कुछ अजीब गरीब बच्चे आके पूछेंगे, मैम मैं नीट के लिए प्रिपेयर कर रही हूँ तो मेरा सीईटी हो जाएगा क्या, मैम मैं जेई के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ तो मेरा सीईटी हो जाएगा क्या। बेटा इधर क्लियर कट लिखा है कि महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड का सिलेबस ही आता है सीईटी के लिए। नीट और जेई ये सीईटी से भी हायर लेवल का एग्जाम है। आप एकदम हायर लेवल की पढ़ाई करके जाओगे बट एग्जाम्स में लोअर लेवल के क्वेश्चन आने वाले हैं। मतलब समझो आप अपने घर का एड्रेस पता करके गए पर आपको अपना नाम ही याद नहीं है, तो आप एग्जाम में पास होगे क्या? नहीं होगे। तो आप नीट और जेई की भले ही प्रिपरेशन कर रहे हो बट साथ ही साथ अगर आपको सीईटी देना है और सीईटी में पास होना है तो आपको स्टेट बोर्ड की टेक्स्ट बुक्स भी पढ़नी पड़ेगी। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि नीट जेई के बच्चों का सीईटी क्लियर नहीं होता है, उनका भी सीईटी एग्जाम क्लियर हो जाता है, बट उनको उतना टाइम देना पड़ता है एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए या टेक्स्ट बुक रीड करने के लिए। <coughs> ओके, तो अब नेक्स्ट टॉपिक अपना आता है कि इलेवेंथ स्टैंडर्ड के सिलेबस में से कितना परसेंट क्वेश्चन आएगा, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के सिलेबस में से कितना परसेंट क्वेश्चन आएगा। आपके इलेवेंथ स्टैंडर्ड के जो भी चैप्टर्स है उनमें से ट्वेंटी परसेंट क्वेश्चन आएगा और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के जो भी चैप्टर्स है उनमें से एटी परसेंट क्वेश्चन आएगा। सीईटी एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, there will be no negative marking for CET exam. Difficulty level आपके जेई और नीट के जैसा मेंटेन होगा बट उतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता अगर प्रैक्टिकली स्पीकिंग हम बात करें तो, ठीक है। mhtcet exam आपका दो पार्ट्स में होता है, एक पीसीएम और एक पीसीबी। तो आपके पास तीन क्वेश्चन पेपर होते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के, पीसीएम या पीसीबी, जिसमें से आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री जो होता है ये पचास पचास मार्क्स का होता है और मैथ्स और बायो सौ सौ मार्क्स का होता है। तो अगर आपने पीसीबी वाला ग्रुप लिया है तो ये दोनों मिला के आपका हंड्रेड मार्क्स होगा और ये हंड्रेड मार्क्स का होगा। अगर आपने पीसीएम लिया है कॉम्बिनेशन तो ये तीन सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन मिला के, ये दोनों मिला के आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा और ये हंड्रेड मार्क्स का होगा। ऐसे करके आपका 200 मार्क्स का पेपर आता है। आप अगर चाहो तो पीसीएम और पीसीबी दोनों के लिए अपीयर कर सकते हो। इसका 800 अलग से भरना पड़ेगा, इसका 800 अलग से भरना पड़ेगा। दोनों एग्जाम सेम डे हो सकते हैं या हो सकता है ये एग्जाम मंडे को है, ये एग्जाम वेनसडे को है, कुछ भी हो सकता है। अगर आपने पीसीएम पीसीबी भरा है तो आपको फिजिक्स केमिस्ट्री दो बार देना पड़ेगा। सेम सेम फिजिक्स केमिस्ट्री का पेपर नहीं आता, आपको दो बार फिजिक्स केमिस्ट्री देना पड़ता है, क्योंकि ये एग्जाम अलग डे पे होता है, ये एग्जाम अलग डे पे होता है, तो पूरा पेपर आपको अटेम्प्ट करना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि दोनों पेपर दो सौ दो सौ मार्क्स का होता है। ओके, अब सिलेबस की बात करते हैं तो आपके जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में से 80% सिलेबस आने वाला है, यानी कि मैथ्स में टोटल 40 क्वेश्चंस आएंगे 80 मार्क्स के ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से, और 10 क्वेश्चंस आएंगे इलेवेंथ स्टैंडर्ड से जो कि होंगे 20 मार्क्स। तो ऐसे करके होगा आपका 100 मार्क्स। 90 मिनट्स आपको मिलेंगे मैथ्स का पेपर सॉल्व करने के लिए। फिजिक्स और केमिस्ट्री का आपका ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में से 40-40 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, ये वन वन मार्क के क्वेश्चन होते हैं, और इलेवेंथ स्टैंडर्ड में से 10 क्वेश्चन आते हैं, ये भी वन वन मार्क के होते हैं। तो ये मिला के हो जाता है आपका 100 मार्क्स, और ये सॉल्व करने के लिए भी आपके पास होते हैं 90 मिनट्स। अभी मैथ्स और बायो सेम है, मैथ्स और बायो सेम है, लेकिन बस इधर डिफरेंस क्या है, यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन 2 मार्क का है, यहाँ पे आपको 80 क्वेश्चन आते हैं और एक क्वेश्चन 1 मार्क का होता है। तो बात तो वही हो जाती है, मैथ्स का पेपर भी 100 मार्क्स के लिए आ रहा है, बायो का पेपर भी 100 मार्क्स के लिए आ रहा है, फिजिक्स का पेपर 50 मार्क्स के लिए, केमिस्ट्री का पेपर 50 मार्क्स के लिए, ठीक है। ओके, बस फर्क ये है कि मैथ्स लंबा होता है ना, लेंदी होता है, तो मैथ्स के लिए आपको एक क्वेश्चन के लिए 2 मार्क्स दिया है, एक एमसीक्यू के लिए 2 मार्क्स। बायो थियोरेटिकल होता है, इसीलिए इधर पे एक एमसीक्यू के लिए आपको एक ही मार्क्स दिया है, ठीक है। सिलेबस की बात करते हैं, आपका जो सिलेबस होगा 80% सिलेबस आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के फुल सब्जेक्ट्स में से आएगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ्स। अगर आप पीसीएम वाले बच्चे हो तो आपको ट्वेल्थ का पूरा पीसीएम करना है, अगर आप पीसीबी वाले बच्चे हो तो आपको ट्वेल्थ का पूरा पीसीबी करना है, अगर आप दोनों एग्जाम दे रहे हो पीसीएम और पीसीबी तो आपको पूरा पीसीएम भी करना है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का। इलेवेंथ स्टैंडर्ड में से पूरा सिलेबस नहीं करना है, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में से फिजिक्स के सिर्फ ये चैप्टर्स करने हैं, केमिस्ट्री के सिर्फ ये चैप्टर्स करने हैं, मैथ्स के सिर्फ ये चैप्टर्स करने हैं और बायो के सिर्फ 4 चैप्टर करने हैं, biomolecules, respiration, human nutrition, excretion and osmoregulation. इनका वन शॉट्स बायो के ट्वेल्थ के प्लस इलेवेंथ के सारे वन शॉट्स आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल है। करंटली बायो का जो ट्वेल्थ का वन शॉट है, ये पार्ट 1 और पार्ट 2 करके हमने 2 वीडियो डाली है, जिसमें मैंने आपको चैप्टर नंबर 1 से लेकर चैप्टर नंबर 15 तक का फुल सिलेबस पढ़ाया है, ठीक है। जो लास्ट ईयर डिलीटेड वगैरह था मैंने वो भी इंक्लूड किया है, तो आपको फुल सिलेबस मिल जाएगा चैप्टर 1 और चैप्टर चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 15 तक का पार्ट 1 और पार्ट 2 वाले वीडियो में। तो आप ये वीडियोस देखना स्टार्ट कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू सॉल्व करना स्टार्ट करो अभी, क्योंकि लास्ट मिनट स्ट्रैटेजी ऐसी कुछ नहीं होती है, बस इतना ही करना है आपको। दिन में 12 से 14 आवर्स, 12 टू 14 आवर्स आपको अपने पढ़ाई में डालने हैं।
जितना हो सके उतना वीडियो देखो, वन शॉट देखो, टेक्स्ट बुक रीड करो और एमसीक्यू सॉल्व करो, दैट्स इट। इसके अलावा आपकी लाइफ का भी कोई और गोल नहीं होना चाहिए जब तक आपके सीईटी एग्जाम स्टार्ट नहीं हो जाते। सीईटी एग्जाम का एडमिट कार्ड कब आने वाला है? एग्जाम के पंद्रह दिन पहले। उसके पहले आप बार बार अपना टाइम वेस्ट मत करो। अभी तक फॉर्म नहीं भरा है तो फॉर्म फटाफट से जाके भर दो, ज़्यादा लेट मत करो, लास्ट डेट के लिए मत रुको, साइट क्रैश हो जाएगी। ठीक है एवरीबडी, चलो all the best. I hope आपके जितने भी डाउट थे सिलेबस से रिकॉर्डिंग वो रिगार्डिंग वो क्लियर हो गए होंगे। अगर और भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं, we will try to clear your query. अगर किसी को किसी के क्वेश्चन का आंसर पता होता है तो वो उसको रिप्लाई दे सकता है। अगर बहुत सारे बच्चों के जनरल डाउट्स हुए तो हम उसके ऊपर अलग से एक वीडियो बना देंगे। तब तक के लिए stay tuned with our channel. आपको एमसीक्यू वीडियोस बायो की कंटिन्यूसली मिल रही है, भले ही वो पिछले साल की है या प्री रिकॉर्डेड वीडियोस है, पर आप तो फर्स्ट टाइम सीईटी एग्जाम दे रहे हो ना। जो बच्चे रिपीटर है उनके लिए वो पुराने क्वेश्चंस है, बट जो बच्चे फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए ये क्वेश्चंस फर्स्ट टाइम आ रहे हैं। तो आप, आप ये मत देखो पुराना वीडियो है कि नया वीडियो है, आपका एमसीक्यू प्रैक्टिस हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आप उसके ऊपर ध्यान दो। ज़्यादा इधर उधर का दिमाग मत चलाओ, दिमाग अपना पढ़ाई में चलाओ, ठीक है। चलो ऑल द बेस्ट। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करो ताकि उनको सिलेबस के बारे में और मार्किंग स्कीम के बारे में पता चले और कंफ्यूजन निकल सके और वो अपनी प्रिपरेशन अच्छे से स्टार्ट कर सके। तो I see you very soon, stay tuned, subscribe कर लो चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक कर लो ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहे। Thank you for watching this video, take care.